प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की 20 लाख करोड़ रुपए के व्यापक आर्थिक पैकेज की घोषणा। आर्थिक पैकेज में श्रमिक, गरीब, प्रवासी, लघु व सूक्ष्म उद्योग के साथ कुटीर उद्योग के लिए सभी के लिए होगा प्रावधान। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज शाम चार बजे करेंगी प्रेस कॉन्फ्रेंस, देंगी आर्थिक पैकेज की विस्तृत जानकारी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, राज्यों से मिले सुझाव के आधार पर लॉकडाउन 4.0 नए नियमों के साथ होगा पूरी तरह से अलग। 18 मई से पहले विवरण किया जाएगा साझा। भारतीय रेलवे द्वारा चुनिंदा 15 मार्गों पर यात्री रेल सेवा जारी। आज 9 ट्रेनों का होगा संचालन। केवल आईआरसीटीसी वेबसाइट या मोबाइल ऐप पर उपलब्ध हैं टिकटें। केवल कंफर्म टिकट धारक ही जाएँगे रेलवे स्टेशन। श्रमिक एक्सप्रेस ट्रेन के जरिए देश के विभिन्न हिस्सों में फंसे प्रवासी मजदूर पहुँच रहे हैं अपने घर। विभिन्न देशों में फंसे भारतीयों को स्वदेश लाने के लिए वंदे भारत मिशन जारी। छह दिनों के अंदर 43 उड़ानों से 8,503 भारतीय पहुँचे स्वदेश। दूसरे चरण में 16 से 22 मई तक 31 देशों से एक सौ उनचास उड़ानें होंगी संचालित। भारत में संक्रमण के सक्रिय मामलों की संख्या सैंतालीस हजार चार सौ अस्सी। इलाज के बाद चौबीस हजार तीन सौ पचासी लोग हुए ठीक। वायरस के संक्रमण से 2415 लोगों की मौत। दुनिया भर में कोरोना संक्रमित मामलों की संख्या 42 लाख के पार, दो लाख इक्यानवे हजार से ज्यादा लोगों की मौत। अभी तक चौदह लाख आठ हजार लोग उपचार के बाद हुए स्वस्थ। नमस्कार, डीडी न्यूज के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ निखिल सिंह और आइए देखते हैं खबरों को अब विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 लाख करोड़ रुपए के व्यापक आर्थिक पैकेज की घोषणा की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना संकट से निपटने के लिए राष्ट्र के नाम दिए संबोधन में कहा कि यह पैकेज 2020 में देश की विकास यात्रा को आत्मनिर्भर भारत अभियान को एक नई गति देगा।
मैं आज एक विशेष आर्थिक पैकेज की घोषणा कर रहा हूँ। हाल में सरकार ने कोरोना संकट से जुड़ी जो आर्थिक घोषणाएँ की थी, जो रिजर्व बैंक के फैसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का ऐलान हो रहा है, उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब 20 लाख करोड़ रुपए का है। इन सबके जरिए देश के विभिन्न वर्गों को आर्थिक व्यवस्था की कड़ियों को 20 लाख करोड़ रुपए का संबल मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। 20 लाख करोड़ रुपए का ये पैकेज 2020 में देश की विकास यात्रा को 20 लाख 2020 में आत्मनिर्भर भारत अभियान को एक नई गति देगा।
और पीएम मोदी ने देशवासियों से लोकल के लिए वोकल बनने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि स्थानीय उत्पादों को खरीदना भी है और उनका प्रचार भी करना है।
संकट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है। लोकल सिर्फ जरूरत नहीं बल्कि हम सबकी जिम्मेदारी है। आज जो ग्लोबल ब्रांड्स लगते हैं वो भी कभी ऐसे ही बिल्कुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्रांडिंग की, उन पर गर्व किया, वो प्रोडक्ट्स लोकल से ग्लोबल बन गए। इसलिए आज से हर भारतवासी को लोकल के लिए वोकल बनना है। न सिर्फ लोकल प्रोडक्ट्स खरीदने हैं बल्कि उनका गर्व से प्रचार भी करना है।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत की भव्य इमारत पांच आधार स्तंभों पर खड़ी होगी।
आत्मनिर्भर भारत की ये भव्य इमारत पांच पिलर्स पर खड़ी होगी। पहला पिलर इकोनॉमी, एक ऐसी इकोनॉमी जो इंक्रीमेंटल चेंज नहीं बल्कि क्वांटम जंप लाए। दूसरा पिलर इंफ्रास्ट्रक्चर, एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर जो आधुनिक भारत की पहचान बने। तीसरा पिलर हमारी सिस्टम, एक ऐसा सिस्टम जो बीती शताब्दी की रीति नीति नहीं, बल्कि 21वीं सदी के सपनों को साकार करने वाली टेक्नोलॉजी ड्रिवन व्यवस्थाओं पर आधारित हो। चौथा पिलर, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रेंट डेमोग्राफी हमारी ताकत है। पांचवा पिलर, डिमांड। हमारी अर्थव्यवस्था में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है, जो ताकत है, उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किए जाने की जरूरत है।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज शाम चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा घोषित 20 लाख करोड़ रुपए के व्यापक आर्थिक पैकेज की विस्तृत जानकारी देंगी। यह आर्थिक पैकेज श्रमिक, गरीब, प्रवासी, लघु व सूक्ष्म उद्योग के साथ कुटीर उद्योग के लिए होगा। और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 20 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज की घोषणा करने को सराहनीय कदम बताया है। उन्होंने कहा कि यह कोविड 19 से लड़ने के लिए रामबाण साबित होगा।
सम्माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के राष्ट्र के नाम अपने संदेश में आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत देश में विकास को गति देने के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के विशेष एवं ऐतिहासिक पैकेज की घोषणा की है। यह पैकेज देश की जीडीपी के लगभग 10 प्रतिशत के बराबर यह पैकेज है। यह पैकेज केवल कोविड 19 से लड़ने का माध्यम भर नहीं है, बल्कि यह देश को सशक्त एवं आत्मनिर्भर बनाने वाला है। कोविड की त्रासदी के वैश्विक संकट से जीवटता के साथ निर्णायक लड़ाई लड़ रहे समग्र राष्ट्र के विकास एवं देशवासियों के कल्याण के लिए प्रधानमंत्री जी इस संकल्पबद्ध कदम की जितनी भी सराहना की जाए वह कम है। आत्मनिर्भर भारत अभियान पैकेज के जरिए देश के विभिन्न वर्गों एवं आर्थिक व्यवस्था की कड़ियों को मजबूती दी जा सकेगी। 20 लाख करोड़ रुपए का ये पैकेज कोरोना से उत्पन्न संकट के बावजूद 2020 में देश के विकास यात्रा को एक नई गति देगा। आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में देश के गरीबों, मजदूरों और मध्यम व लघु उद्योगों के विशेष ध्यान रखा गया है, क्योंकि यही आत्मनिर्भर भारत के हमारे संकल्प के मजबूत आधार स्तंभ है। साथ ही साथ जो हमारा मध्यम वर्ग है, जो हमारा टैक्स पेयर है, उसकी भी इसमें चिंता की जा रही है। इसलिए यह पैकेज अपने आप में एक ऐतिहासिक पैकेज है और भारत को आर्थिक दृष्टि से एक क्वांटम जंप देने के लिए यह उसका आधार बनेगा, ऐसा मैं मानता हूँ। प्रधानमंत्री जी को इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
और कोरोना संकट के समय विदेशों में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए 7 मई से शुरू हुए वंदे भारत मिशन के तहत पिछले छह दिनों में एयर इंडिया और एयर इंडिया एक्सप्रेस की 43 उड़ानों के जरिए 8,503 भारतीयों को वापस लाया गया है। सरकार द्वारा शुरू किए गए भारतीयों को वापस लाने के सबसे बड़े अभियानों में से एक वंदे भारत के तहत भारतीयों को वापस लाया जा रहा है। इस अभियान के तहत नागरिक उड्डयन मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और अन्य राज्यों राज्य सरकारों के साथ समन्वय कर भारतीयों को वापस स्वदेश लाने का काम कर रहा है। एयर इंडिया अपनी सहायक एयर इंडिया एक्सप्रेस के साथ कुल चौसठ उड़ानों के जरिए 12 देशों America, Britain, Bangladesh, Singapore, Saudi Arab, Kuwait, Philippines, संयुक्त अरब अमीरात और मलेशिया से पहले चरण में 14,800 भारतीयों को वापस लाएगा। प्रथम चरण में एयर इंडिया की 42 उड़ानें और एयर इंडिया एक्सप्रेस की 24 उड़ानें लोगों को वापस ला रही हैं। बड़े पैमाने पर वायु मार्ग से लोगों को विदेश से सुरक्षित निकालने में के काम में सरकार और डीजीसीए द्वारा निर्धारित सुरक्षा और स्वच्छता प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन हो रहा है। नागरिक उड्डयन मंत्रालय, भारतीय एयरपोर्ट प्राधिकरण और एयर इंडिया इस मिशन में यात्रियों, क्रू मेंबर्स और हवाई अड्डे पर काम करने वाले लोगों की सुरक्षा को प्राथमिकता दे रही है। सरकार, सरकारी दिशा निर्देशों के अनुसार व्यापक और सावधानीपूर्वक सुरक्षा व्यवस्था की गई है। और वंदे भारत मिशन के सातवें दिन आज खाड़ी देशों से पाँच उड़ानों के जरिए लगभग 900 फंसे हुए भारतीयों को वापस लाया जाएगा। दुबई से आज दो उड़ानें, एक दिल्ली और दूसरी अमृतसर के लिए निर्धारित है। दिल्ली आने वाली उड़ान में चार शिशुओं सहित 241 यात्रियों के होने की संभावना है। वहीं अमृतसर के लिए आने वाली विमान में 178 भारतीय होंगे। कुवैत से अहमदाबाद और कोझिकोड के लिए दो उड़ानें निर्धारित हैं, जिनमें कुल 330 लोग होंगे। जद्दा से कालीकट के लिए उड़ान भरने वालों में एक सौ उनचास लोग हैं। परिचालन कारणों से आज दिल्ली आने वाला विमान अब कल आएगा। वंदे भारत मिशन के तहत अब मुश्किल में फंसे श्रमिकों, बुजुर्गों, गंभीर मरीजों, गर्भवती महिलाओं और अन्य लोगों को प्राथमिकता दी जा रही है। विमान में केवल उन लोगों को चढ़ने दिया जाएगा जिनमें कोरोना वायरस के कोई लक्षण नहीं होंगे।
और दुनिया में कोरोना संक्रमण के चलते देश से बाहर फंसे लोगों को स्वदेश वापसी लाने के लिए चलाए जा रहे वंदे भारत मिशन के तहत 324 यात्री चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पहुँचे। यहाँ पहुँचे सभी यात्रियों की कोरोना जाँच के बाद उन्हें क्वारंटाइन किया जाएगा। और यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा, जल्द हाजिर होंगे।
हम सभी कोरोना वायरस की वजह से बहुत चिंतित हैं। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए एक छोटी चीज हम कर सकते हैं, हमारे हाथ धोने बहुत जरूरी है। सिर्फ पानी से नहीं हाथ धोने हैं, साबुन जरूर इस्तेमाल करना है। और जब आप हाथ मल रहे हो साबुन से, यह आपकी सुरक्षा के लिए है। 20 सेकंड जरूर मलिएगा। ऊपर से भी ऐसे क्लीन करना जरूरी है और हाथ बदलते रहिए जरूर। मुझे लगता है 20 सेकंड खत्म हुए होंगे। हाथ अच्छी तरह से साफ कीजिए और उससे भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है उसे सही तरह से सुखाना है, भूलिएगा मत।
मेरे प्यारे बच्चों, ये ये आपकी तमन्ना दीदी।
फिर आप सभी का स्वागत है। भारतीय रेलवे द्वारा चुनिंदा 15 मार्गों पर यात्री रेल सेवा जारी है। केवल आईआरसीटीसी वेबसाइट या मोबाइल ऐप पर टिकटें उपलब्ध हैं। केवल कंफर्म टिकट धारक ही रेलवे स्टेशन पर जाएँगे। आज सुबह पटना से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन यात्री रेलगाड़ी पहुँची। वहीं अहमदाबाद से एक यात्री रेलगाड़ी नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुँची। वहीं दिल्ली से चली तीसरी स्पेशल श्रमिक ट्रेन जम्मू और कश्मीर के 1200 फंसे हुए यात्रियों को लेकर आज सुबह पांच बजकर पच्चीस मिनट पर उधमपुर रेलवे स्टेशन पहुँची। स्टेशन पहुँचने के बाद यात्रियों को उनके जिलों में भेजने से पहले हर व्यक्ति को कोविड 19 की जाँच की गई। 4 मई से चल रहे लॉकडाउन को 2 मई तक बढ़ाने के आदेश के दो तीन हफ्ते के बढ़ाने के आदेश के साथ ही विशेष ट्रेनों द्वारा विभिन्न स्थानों पर फंसे प्रवासी श्रमिकों, पर्यटकों, छात्रों और अन्य व्यक्तियों को स्पेशल ट्रेन द्वारा आवाजाही की अनुमति दी गई थी। प्रशासन ने उधमपुर स्टेशन पर रेलवे स्टेशन पर कोविड 19 की जाँच सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए केवल एक दिन में दो ट्रेनों का आगमन की अनुमति दी है।
और आज कुल नौ यात्री रेलगाड़ियाँ चलेंगी, जिनमें नई दिल्ली से हावड़ा, नई दिल्ली से राजेंद्र नगर पटना, नई दिल्ली से जम्मू तवी, नई दिल्ली से तिरुवनंतपुरम पुरम, नई दिल्ली से राजेंद्र नगर पटना के लिए, नई दिल्ली से जम्मू तवी, नई दिल्ली से तिरुवनंतपुरम, नई दिल्ली से चेन्नई सेंट्रल, नई दिल्ली से रांची, नई दिल्ली से मुंबई सेंट्रल, नई दिल्ली से अहमदाबाद, भुवनेश्वर से नई दिल्ली। ये चुनिंदा मार्गों पर रेल सेवा है, आज चलने वाली रेलगाड़ियाँ हैं। तो ये सारी आज चलने वाली गाड़ियाँ हैं जो चुनिंदा मार्गों पर चलेंगी। और कोविड 19 के महामारी के बीच देश भर में दूसरे राज्यों में फंसे लोगों को अपने गृह राज्य पहुँचाने का कार्य भारतीय रेलवे द्वारा किया जा रहा है। बेंगलुरु में फंसे जम्मू कश्मीर के करीब एक हज़ार नागरिकों और छात्रों को कल श्रमिक स्पेशल ट्रेन द्वारा उधमपुर पहुँचाया गया। वहीं करीब एक हज़ार अन्य प्रवासियों को लेकर दूसरी श्रमिक स्पेशल ट्रेन रात के करीब आठ बजे गोवा से उधमपुर पहुँची। उधमपुर रेलवे स्टेशन पहुँचने के बाद सभी यात्रियों को का कोविड 19 टेस्ट कराया जाएगा और जम्मू कश्मीर के सभी जिलों में बाहर से आने वाले लोगों के लिए टेस्टिंग सेंटर बनाए गए हैं। भारत में कोविड 19 के ताजा आंकड़ों की बात करें तो भारत में कोरोना वायरस से संक्रमित सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर सैंतालीस हजार चार सौ अस्सी हो गई है, जबकि चौबीस हजार तीन सौ पचासी लोग स्वस्थ होकर अस्पताल से घर जा चुके हैं और चौबीस हजार और इसके अलावा 2415 मरीजों की मौत हो गई है। सरकार की कोशिश है कि कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ा जा सके, इसलिए लोगों से दिशा निर्देशों का पालन करने की अपील की जा रही है। और कोविड 19 से जारी जंग में सरकार के द्वारा स्वास्थ्य सुविधाएँ बेहतर करने के लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं, जिनमें 6.56 लाख से अधिक आइसोलेशन बेड सहित एक लाख ऑक्सीजन की सुविधा वाले बेड्स उपलब्ध कराए जा रहे हैं। इसमें चौंतीस हजार छिहत्तर आईसीयू बेड्स भी हैं। एनसीडीसी में कोबस 6800 टेस्टिंग मशीन लगाई गई हैं, जो 24 घंटे में 1200 नमूनों का परीक्षण करने में सक्षम है। तो कोविड 19 से निपटने के लिए पर्याप्त स्वास्थ्य सुविधाएँ सुनिश्चित की जा रही हैं। आइसोलेशन बेड्स बढ़ाए जा रहे हैं, अस्पतालों की संख्या बढ़ाई जा रही है। देश भर के चिन्हित 443 जिलों में 7,740 कोविड 19 समर्पित स्वास्थ्य सुविधाएँ रहेंगी। तो कुल मिलाकर हर तरफ से सुविधाओं को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है।
और दिल्ली पुलिस कोरोना से लड़ने में के फ्रंट पर काम कर रही है। लोगों की सेवा करते हुए दिल्ली पुलिस के कई लोग कोरोना से संक्रमित भी हो गए हैं और यही कारण है कि अब दिल्ली के हर थाने में टेली एडवाइस सिस्टम को शुरू किया गया है, जिसमें डॉक्टर पुलिस को कोरोना से बचाव के तरीके बता रहे हैं। पेश है संवाददाता नीरज सिंह की ये रिपोर्ट।
दिल्ली पुलिस कोरोना महामारी से निपटने में दिन रात लगी हुई है। अपनी ड्यूटी दिल्ली पुलिस पूरी मुस्तैदी से कर रही है, लेकिन ये भी सच है कि सेवा करने के साथ पुलिस के कई लोग कोरोना से संक्रमित हो गए हैं। इससे बचने के लिए दिल्ली पुलिस ने टेली एडवाइस सिस्टम शुरू किया है, जिसमें डॉक्टरों की टीम उनको कोरोना से बचने के लिए ट्रेनिंग दे रही है।
तो तीन आई आपको याद रखना है। आई मतलब मैं, मुझे अपने आप को इन्फेक्शन से बचाना है। अगर मैं बचूँगा तो मैं आगे स्प्रेड नहीं कर पाऊँगा। तो सबसे पहले हमें वो सारे एक्शंस लेने हैं, सारे प्रिकॉशंस लेने हैं जिससे मैं अपने आप को बचा सकूँ।
टेली एडवाइस सिस्टम के तहत दिल्ली के हर थाने में एक यूनिट होगी, जिसमें क्षेत्र के डॉक्टर शामिल होंगे। थाने का एसएचओ और पुलिसकर्मी उससे जुड़े होंगे। इसके माध्यम से पुलिसकर्मी 24 घंटे अपने और अपने परिवार के लिए सलाह ले सकेंगे। कोरोना वायरस से जितना खतरा हमको और आपको है, उससे कहीं ज्यादा खतरा पुलिस के लोगों को है, क्योंकि ये फ्रंट पर काम कर रहे हैं। यही कारण है कि टेली एडवाइस न केवल पुलिस के लोगों को कोरोना संक्रमण से बचाएगी, बल्कि उनके परिवार के लोगों को भी कोरोना से सुरक्षित रखेगी। Neeraj Singh, DD news, Delhi.
तो दिल्ली पुलिस के लिए जारी हो रहा है टेली एडवाइस सिस्टम। और बुलेटिन में फिलहाल यहाँ रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे, कहीं मत जाइएगा।